चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और पाइए एजुकेशन वीडियोस डेली फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। राजनीति विज्ञान के वन लाइनर में ये तेईस नंबर है, ठीक है। इससे पहले बाईस भाग हम देख चुके, तेईसवा है ये। और राजनीति विज्ञान के वीडियो नोट्स मैंने बनाने बंद नहीं किए, ना ही मैं करूँगा। परीक्षा तक आपके साथ हूँ और आप भी मेरे साथ रहिए। तो शुरू करते हैं आज का। 440 तक हम पढ़ चुके थे, 441 441 से। सिविक कल्चर बुक किसकी है? ठीक है, ये आमंड व बरवा की है। यदि आपने कल राजनीतिक संस्कृतिकरण वाली वीडियो देखी है तो उसमें मैंने इसकी चर्चा की है। The man on the horse back, ये पुस्तक है एस ई फाइनर की, ठीक है। तो सिविक कल्चर आमंड व बरवा वर्बा की है, the man on the horse back है एस ई फाइनर की। नेक्स्ट देखिए 43, राजनीतिक संस्कृति का संबंध राजनीतिक लक्ष्यों के प्रति व्यक्त की जाने वाली प्रतिक्रियाओं के अभिविन्यास से है। मतलब राजनीतिक संस्कृति का जो संबंध बताया गया है वो राजनीतिक लक्ष्यों के प्रति जो प्रतिक्रियाएं की जाती हैं उनके अभिविन्यास से है। तो ये टॉलकट पार्सन्स का कथन है, ठीक है, राजनीतिक संस्कृति के बारे में। नेक्स्ट 44, राष्ट्रीय संस्कृति के निर्माण में सहायक तत्व कौन से हैं जी? धर्म, राष्ट्रीय प्रतीक और शिक्षा। तो ये राष्ट्रीय संस्कृति के निर्माण में सहायक तत्व हैं, ठीक है, इस बात से तो आप बिल्कुल सहमत हैं। 45 देखिए, राजनीति के प्रति लोगों की धारणाओं व अभिवृत्तियों को क्या कहते हैं? राजनीतिक संस्कृति कहते हैं। क्या कहते हैं? राजनीतिक संस्कृति। राजनीतिक संस्कृति वाला चैप्टर जो हमने कल डाला था 71 वाला, उसमें राजनीति के प्रति जो लोगों की धारणाएं थी, जो भी उनकी मान्यताएं थी और उनके प्रति जो अभिवृत्तियां थी, उसी को क्या कहते हैं हम? राजनीतिक संस्कृति कहते हैं। नेक्स्ट देखिए 46, यदि हमें विकासशील राज्यों में सांस्कृतिक विविधता को समझना है तो राजनीतिक संस्कृति के परिप्रेक्ष्य में मुख्य आधार क्या होगा? ऐतिहासिक आधार के आधार पर हम विकासशील राज्यों की सांस्कृतिक विविधता के रूप में बारे में समझ सकते हैं। तो इसका मुख्य आधार क्या होगा? ऐतिहासिक आधार। जनतंत्रीकरण की तीसरी लहर किन देशों को कहते हैं? भारत व इजराइल को जनतंत्रीकरण की तीसरी लहर कहते हैं। ये जनतंत्रीकरण की तीसरी लहर किसने कहा? हंटिंगटन महोदय ने कहा, भारत व इजराइल को। 48, समकालीन राज्यों की पश्चिम से स्वतंत्रता की इच्छा ही राजनीतिक आधुनिकीकरण है। समकालीन राज्यों की पश्चिमी जो प्रभुत्व था उससे स्वतंत्रता की इच्छा ही राजनीतिक आधुनिकीकरण है। ये कथन है एडवर्ड शिल्स का, ठीक है, किसका कथन है ये? एडवर्ड शिल्स का। 49 देखिए, विकास को लोकतंत्र का पर्यायवाची किसने माना? आमंड व कोलमैन ने डेवलपमेंट को डेमोक्रेसी का पर्यायवाची माना। राजनीतिक विकास का लोकतंत्र का पर्यायवाची माना आमंड व कोलमैन ने।
फिफ्टी देखिए, दीर्घकालीन परिवर्तनों का अध्ययन किया जा सकता है कौन से आधार पर? भाई आर्थिक विकास में, आर्थिक विकास के आधार पर या आर्थिक विकास में दीर्घकालीन परिवर्तनों को हम देख सकते हैं किसी भी राज्य का, किसी भी राष्ट्र का। नेक्स्ट देखिए 51, आर्थिक विकास में क्या होता है भाई? उत्पादन संरचना में बदलाव आता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, उसके अंदर क्या होगा? उत्पादन संरचना में बदलाव आएगा। 52, विकास को औद्योगिकरण के संदर्भ में देखा किसने? रोस्टोव ने। रोस्टोव ने विकास को औद्योगिकरण के संदर्भ में देखा कि भाई जहां औद्योगिकरण हो रहा है वहां पे विकास हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, विकास हो रहा है, डेवलपमेंट बढ़ रहा है। तो रोस्टोव ने औद्योगिकरण के संदर्भ में विकास को देखा। नेक्स्ट देखिए 53, विकास यदि गतिशील है तो अर्थव्यवस्था है वो कृषि से उद्योग प्रधान हो जाती है। कैसी हो जाती है? कृषि प्रधान से उद्योग प्रधान हो जाती है। तो समझ लीजिए विकास कैसा है, गतिशील है। 54, आर्थिक विकास हेतु मुक्त साहस एवं प्रतियोगिता आवश्यक है। यह कथन किसका है? एडम स्मिथ का है। आर्थिक विकास के लिए उन्होंने कहा है कि मुक्त तो साहस चाहिए और प्रतियोगिता चाहिए, ये आवश्यक है तो ही आर्थिक विकास होगा। तो एडम स्मिथ का ये कथन है। नेक्स्ट देखिए, राजनीतिक विकास का सकारात्मक सूचक क्या है भाई? यदि प्रेस की स्वतंत्रता हो जाती है ना तो वो राजनीतिक विकास का क्या है? सकारात्मक सूचक है। प्रेस की स्वतंत्रता होने पर क्या होगा? राजनीति के अंदर जो भी उथल पुथल होंगे प्रेस में स्पष्ट रूप से बताया जाएगा। तो वहां पर प्रेस की स्वतंत्रता राजनीतिक विकास का सकारात्मक सूचक के रूप में सामने आएगी। 56, एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के देश कैसे देश हैं जी? विकासशील देश है ये। कैसे देश हैं? विकासशील देश है। 57, पॉलिटिकल डेवलपमेंट व पॉलिटिकल डिके ये निबंध किसका है? हंटिंगटन का है ये। किसका निबंध है ये? हंटिंगटन का। पॉलिटिकल डेवलपमेंट व पॉलिटिकल डिके। 58 देखिए, राजनीतिक विकास पर अग्रणी विद्वान कौन थे जिन्होंने अपने विचार दिए? वो है ल्यूशियन पाई। कौन है? ल्यूशियन पाई। पॉलिटिकल डेवलपमेंट में ल्यूशियन पाई का बहुत बड़ा योगदान है। The government and politics in India के लेखक कौन है? मॉरिस जॉन्स। बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, किताबों के नाम पूछे जा सकते हैं। The government and politics in India के लेखक हैं मॉरिस जॉन्स। 60 देखिए, नव सामाजिक आंदोलन के सिद्धांतकार कौन है? फूको, माइकल फूको है ना, वो नव सामाजिक आंदोलन के प्रमुख क्या है? सिद्धांतकार हैं।
तो दोस्तों वन लाइनर में मैंने 460 तक आज कंप्लीट कर दिया है। आगे भी वीडियोस लाता रहूँगा आपके लिए। सेकंड ग्रेड के भी वीडियोस मैंने शुरू कर दिए हैं। तो आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसके रूप में इन सहायक, इन चीज़ों को सहायक सामग्री के रूप में लेके चले। पूर्ण कुछ भी नहीं होता, लेकिन मैं अपने हिसाब, मैं अपनी तरफ से आपको 100% देने की कोशिश करूंगा और आशा है आपको वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। तो आप इनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि ज़्यादा लोग हमसे नहीं जुड़ पाए हैं अभी तक। जोड़ने में योगदान आप ही का होना चाहिए। वीडियो नोट देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।